दोस्तों आप देख रहे हैं सुन्दर बिहार, देखिए हमारे मन में अक्सर ये ख्याल आता है कि सबसे स्वादिष्ट मचली कौन सी है, सबसे टेस्टी मचली कौन सी है, बहुत सारे लोगों को पता है कि कौन सी मचली टेस्टी है और बहुत सारे लोग कनफ्यूज रहते हैं तो दोस्तो आज इस वीडियो में बताऊंगा मैं तीन मचलियों को जो टेस्टी होती है लेकिन इन तीनों में से जो सबसे ज़्यादा पसंद की जाती है वो कौन सी मचली है और क्यूं उसको लोग क्यूं पसंद करते हैं और क्यूं इतना वो मचली टेस्टी यानि के स्वाध तो दोस्तों देखिए मैं शुरू करूँगा सबसे पहले एक समुंदर की मचली है जो खारे पानी में रहती है और मीठे पानी में भी रहती है उसका नाम है सालमन उसको रवास मचली के नाम से भी जाना जाता है तो ये मचली तेश्टी होती है और इसको पसंद किया जाता है लेकिन हर जगा समुंदर नहीं है और बड़ी बड़ी नदी के आसपास में हर कोई नहीं रहता है तो ये मचली आसानी से हर जगा नहीं मिलती है दूसरी मचली है पॉमफर्ट मचली को आम भासा में पॉपलेट मचली बोला जाता है लेकिन दोस्तों पॉपलेट मचली या पॉमफर्ट मचली हर जगा आसानी से उपलब्ध नहीं होता है हर बजार में ये आपको नहीं दिखाई देगा तो ये टेस्टी मचली है लेकिन सबसे ज़्यादा जो टेस्टी मचली है वो अभी देखिए एस्क्रेन के उपर ये है रोहू मचली और रोहू मचली हर जगह पर आसानी से मिल जाएगी ये नदी में भी मिलेगी तालाब में छोटा छोटा जगह होगा जलाशे होगा वहाँ पर भी डैम में भी हर जगह ये मचली मिलती है और टेस्टी होती है, इसका कारण है दोस्तों, रोहु मचली क्यों पसंद की जाती है लोगों के जरिये, इसका मैं एक और कारण बता रहा हूँ, यह मचली जहां भी रहती है, अगर इसके साथ मजबूरी नहीं हो, तो यह सिर्फ घास, यानि पानी के अंदर जो घास होता है, वही खाएगी, या अनाज का जो दाना मचली को दिया जाता है, वो खाएगी, बहुत मजबूरी होगा, बहुत ज़्यादा भूकी होगी, तभी जाकर के यह तूसरे कीणे मकूरे को खाती है, अक्सर यह मचली जो है, घास और अनाज के उपर जिन्दा रहती है, जिसके तो इसको भूख लगा होगा, चारा नहीं मिलेगा, तभी जाकर की यह छोटे-छोटे कीडे मकूरों को खाएगी, नहीं, तो आसानी से यह घास और दूसरे जो पानी में तैर करके, जमीन के उपर से पानी में तैर के जो अनाज के टुकड़ा जाता है, वही खाकर के जिन् मचलियों को खाएंगे, तो आप फर्क खुद महसूस कर लेंगे, तो सबसे ज़्यादर टेस्टी मचली, रोहु मचली को माना जाता है, दोस्तो इसके अलावा पसंद करने का वजह और भी है, क्योंकि रोहु मचली में विटामिन A, विटामिन B, विटामिन C पाया जाता है इसके अलावा इसमें पारा जो होता है, वो मध्यम मध्यम होता है, कम होता है, जो ज़्यादर किसी को नुक्सान करने वाला चीज़ जो है, वो कम होता है, इसके वजह से इसको ज़्यादर पसंद किया जाता है, तो दोस्तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर अगर अच्छा लगता है तो इस वीडियो को शेर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ओके दोस्तों सुन्दर बिहार देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू शुक्रिया